उस चिट्ठी में एक लेपर्ड के बारे में लिखा गया था जिसमें कई लोगों को मारा था। गोरखा सोल्जर, ब्रिटिश सोल्जर्स और हंटर्स ने उस लेपर्ड को पकड़ने की और मारने की कोशिश की, पर वो सब फेल हो गए थे। 1918 में उस लेपर्ड ने एक आदमी को पहली बार मारा था। उसके बाद वो सिलसिला शुरू हो गया और उस लेपर्ड ने rudraprayag के आसपास के एरिया में तकरीबन 125 के ऊपर लोगों को मार दिया था। 1925 के एंड में jim corbett वहां पे पहुंचे और 10 हफ्तों तक उस लेपर्ड की तलाश की और सेकेंड मई 1926 को उस लेपर्ड को मार दिया गया। jim corbett ने उस समय 14 लेपर्ड और 19 टाइगर्स को मार दिया था, जिन्होंने उस समय 1200 से भी अधिक लोगों को मारा था। उसके बाद jim corbett एनिमल कंजर्वेशन की राह पर चले गए। बाद में 1936 में उस एरिया को हेली नेशनल पार्क वहां के गवर्नर के नाम से जाना गया। फिर उसके बाद जब भारत स्वतंत्र हुआ तो उसको रामदंदा नेशनल पार्क के नाम से जाना गया। पर 1955 में जब jim corbett की केन्या में डेथ हुई तब उस नेशनल पार्क का नाम फिर से बदल के jim corbett national park रखा गया।